बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my Channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ रोगनी tandoori naan बनाने की रेसिपी, जिसे हम बनाएंगे बग़ैर oven के, बग़ैर tandoor के। और इस रेसिपी को मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी तवे पे बनाना। तो अगर आप चाहते हैं बग़ैर tandoor के, बग़ैर oven के इस रेसिपी को बिल्कुल परफेक्ट बनाना, तो मेरी इस tandoori naan की रेसिपी को आप लोग फुली वॉच कीजिएगा। कुछ अहम टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ इस रेसिपी को आप लोग बना पाएंगे बिल्कुल परफेक्ट। रेसिपी वीडियो अच्छी लगे तो उसको थम्स अप आप लोग ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। tandoori rogni naan बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप नीम गर्म पानी ले लिया है ईस्ट को एक्टिवेट करने के लिए। अब इस नीम गर्म पानी के अंदर हम डालेंगे नीम गर्म ही दूध, जो कि मैं डाल रही हूँ एक कप। तो इस पानी और दूध का टेम्परेचर जो है वो बिल्कुल हल्का नीम गर्म होना चाहिए। अब इसके अंदर जाएगी चीनी, जो कि मैं शामिल कर रही हूँ वन टेबल स्पून। इसके अलावा इसमें शामिल करेंगे हम इंस्टेंट ईस्ट, तो खमीर जाएगा इसके अंदर अलेवन Gram, मतलब एक पूरा सैशे था जो कि मैंने शामिल किया है। तो अगर आप इसको टेबल स्पून में देखते हैं तो ये तकरीबन वन टेबल स्पून है। अब इसको मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है, कवर कर देंगे और इसको हम एक्टिवेट होने देंगे तकरीबन दस मिनट के लिए। अब तकरीबन दस मिनट गुजर चुके हैं और यहाँ पे मैंने ईस्ट को इस तरह से एक्टिवेट इसलिए करके दिखाया है क्योंकि बहुत ज़्यादा ईस्ट जो है वो कभी-कभी ख़राब आता है, जो कि एक्टिवेट नहीं हो पाता है। तो ये निशानी होती है कि इस तरह से ये फूल जाता है तो आपका जो ये डो है ना वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा, राइज़ हो जाएगा। तो यहाँ पे ये रेडी हो गया है हमारा लिक्विड मिक्सचर, इसको साइड में कर देते हैं। नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पे एक किलो मैदा ले लिया है। इसके अंदर हम नमक डालेंगे तकरीबन डेढ़ टी स्पून और यहाँ पर हम इसमें डालेंगे Baking soda, जो कि मीठा सोडा होता है। बेकिंग पाउडर का मैं इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, सोडे का इस्तेमाल कर रही हूँ हाफ टी स्पून। इन तमाम ड्राई Ingredients को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इसके अंदर हम शामिल करेंगे रूम टेम्परेचर दही, जो कि मैं शामिल कर रही हूँ वन फोर्थ कप। ये बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट बनाएगा naan को। इसके अलावा इसमें एक अदद अंडा डालेंगे हम, जो कि ऑप्शनल है, अगर आप डालना ना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे ये जो हमने तैयार किया था इंस्टेंट ईस्ट का मिक्सचर, जो कि एक्टिवेट हुआ हुआ है, ये डाल देंगे। अब इसमें हम शामिल करेंगे घी। तो ये Rogni naan है तो इस रेसिपी के लिए घी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो तकरीबन डेढ़ टेबल स्पून के करीब इसमें हम शामिल करेंगे ये घी। तो यहाँ पे घी डाल दिया है। अब हम इसको गूंद लेंगे। तो मैं आज इस रेसिपी को बनाने के लिए मशीन का इस्तेमाल कर रही हूँ। नॉर्मली मैं हाथ से आटा गूंथती हूँ। तो परफेक्ट naan बनाने के लिए डो जो है वो बिल्कुल आपका सॉफ्ट और स्मूथ होना चाहिए। अब यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ज़रूरत है पानी की, तो मैं यहाँ पे नीम गुनगुना पानी ऐड करती जा रही हूँ। इस डो को बनाने के लिए जितने पानी का मैं इस्तेमाल करूँगी आगे मैं आपको वीडियो में बताती हूँ। तो यहाँ पे देखें थोड़ा थोड़ा का पानी करके मैं ऐड करती जा रही हूँ और आटे को गूंथती जा रही हूँ। सिंपली आपने नॉर्मल तरीके से आटे को गूंदना है।
और यहाँ पे ये देखें हमारा स्मूथ सा आटा बिल्कुल रेडी हो गया है। और इस डो को बनाने के लिए मैंने जो पानी का इस्तेमाल किया है मज़ीद डेढ़ कप किया है और एक कप मैंने दूध डाला था, आधा कप मैंने जब पानी लिया था और ये डेढ़ कप मतलब तीन कप जो है वो आपने लिक्विड का इस्तेमाल करना है। अब इस तैयार किए हुए डो के ऊपर मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है। अब हम इसको कर देते हैं कवर। डबल इन साइज़ होने तक का हम वेट करेंगे। तो जब तक कि ये डबल इन साइज़ होता है जब तक कि हम नेक्स्ट स्टेप कर लेते हैं। नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पे एक अदद अंडे की जर्दी ले ली है और थोड़ा सा दूध लिया है, तकरीबन टू टेबल स्पून। ये हम डाल देंगे एक बोल के अंदर और इसको मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसके अंदर दही और अंडे की जर्दी भी मिक्स करके डाल सकते हैं। इसको मिक्स करके साइड में कर देते हैं। आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे हमारे डो को राइज हुए हुए तकरीबन एक घंटा गुजर चुका है और ये देखें डबल इन साइज़ हो चुका है। इसको पंच डाउन करेंगे और इसमें से हम इक्वल साइज़ के पेड़े निकालेंगे। तो थोड़े से बड़े साइज़ के इसमें से हम पेड़े निकालेंगे क्योंकि ये Rogni naan है, थोड़े से ये फूले हुए होते हैं, थोड़े से ये स्पंजी होते हैं। तो ये है साइज़ हमारे पेड़े का। तो इसी तरह से हम बाकी के तमाम पेड़े भी बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं पेड़े बनाती जा रही हूँ और इनको रेस्ट भी देती जा रही हूँ। तो तकरीबन हम इसको पाँच मिनट का रेस्ट देंगे और इसको अब हम कर देते हैं कवर। थोड़े से ये और बड़े हो जाएंगे साइज़ में, तब हम इसका आगे का स्टेप करेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पे एक किचन टॉवल ले लिया है। इसके ऊपर हम रखेंगे छन्नी। तो यहाँ पे ये स्टैंड वाली छन्नी ले ली है जो कि हर किसी के घर में मौजूद होती है। इसके ऊपर हम इस किचन टॉवल को इस तरह से रैप कर देंगे। तो ये एक बहुत ही इजी मेथड है जिसके ऊपर हम डालेंगे naan को और naan को हम डाल देंगे तवे के ऊपर। इससे ये होता है कि हाथ नहीं जलते हैं। तो ये हमारा रेडी हो गया है, इसको साइड में कर देते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हम चेक कर लेते हैं पेड़ों को। तो तकरीबन पाँच मिनट गुजर चुके हैं पेड़ों को रेस्ट दिए हुए। तो यहाँ पे देखें पेड़े का साइज़ जो है वो थोड़ा सा बड़ा हो चुका है क्योंकि ये राइज हो चुका है। अब इसको हम इस तरह से रखेंगे काउंटर के ऊपर, हल्के हाथों से बीच पे से इस तरह से प्रेस करते हुए हम इसको फैला देंगे। और साइड के एजेस जो हैं वो थोड़े से मोटे होने चाहिए, किनारे इसके मोटे होंगे, बीच का ये जो साइज़ है ना वो थोड़ा सा पतला होगा। इस तरह से आपने करना है। और अब मैं इस रेसिपी को बनाने के लिए ये इम्प्रेशन का इस्तेमाल करी हूँ जो कि आपको ईज़िली मिल जाता है मार्केट के अंदर। और इसको इस तरह से हम प्रेस करेंगे और ये देखें इसके ऊपर इस तरह से हम मार्क लगा देंगे। अगर आपके पास ये ना हो या ना मिल सके तो आपने क्या करना है, उंगलियों की मदद से इम्प्रेशन देना है। तो ये रेडी हो गया है। अब इस तैयार किए हुए Rogni naan को हम छन्नी के ऊपर रखेंगे इस तरह से। तो ये जो साइड है ना ये हमारा नीचे जाएगा और ये जो पीछे वाला साइड है ये हमारा थोड़ा सा वेट होगा, तो इसके ऊपर हम पानी लगाएंगे। तो naan की रेसिपी पे हमेशा एक कमेंट ज़रूर आता है कि जब भी हम तवे के ऊपर डालते हैं naan को तो naan जो है वो गिर जाता है पलटते वक्त। तो जब भी आप पानी अच्छे तरीके से लगाएंगे और डालेंगे तवे के ऊपर तो बिल्कुल भी नहीं गिरेगा।
तो ये naan हमारा रेडी हो गया है तवे के ऊपर डालने के लिए। तो मैंने यहाँ पे देखें इस तरह का Tawa ले लिया है जिसको प्री हीट कर लिया है। नीचे इसके एक तसला सा है, अगर ये वाला Tawa ना हो आपके पास तो नीचे आप एक कोई भी कढ़ाई ले लीजिएगा, इसके ऊपर नॉर्मल वाला लोहे का Tawa ले लीजिएगा और आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो यहाँ पे प्री हीटेड है हमारा Tawa जिसके ऊपर इस naan को डालेंगे इस तरह से, और naan को डालने के बाद हल्के से इस तरह से प्रेस करेंगे और उंगलियों की मदद से साइड के एजिस को इस तरह से इम्प्रेशन दे देंगे और ये होगा, इससे बहुत अच्छी तरीके से चिपक भी जाएगा आपका naan. अब इस स्टेज पे फ्लेम को आपने मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे हमने इस naan को कुक करना है। नीचे भी हीट है और Tawa भी जो है वो हमारा प्री हीटेड था। अब इसके ऊपर देखें थोड़े थोड़े से बबल आना स्टार्ट हो गए हैं। तो ये जो अंडे की जर्दी और दूध का मिक्सचर है इसको हम लगा रहे हैं। Naan को पकते हुए तकरीबन दो मिनट गुजर चुके हैं और ये मैंने अंडे और जर्दी का मिक्सचर लगा दिया है। तो इसको हम पलट देंगे और इसको हम कवर कर देंगे इस तरह से। तो देखें बिल्कुल भी नहीं गिरेगा हमारा ये naan, क्योंकि बहुत अच्छी तरीके से चिपका दिया है। अब तकरीबन थर्टी सेकेंड्स के बाद आपने इस तवे को रोटेट करते जाना है इस तरह से और देखते जाना है कि कितना कलर आता जा रहा है। तो जितना आपको कलर पसंद हो, जितना डार्क या हल्का, उस हिसाब से आप इस naan को सेक सकते हैं। तो यहाँ पे देखें रोटेट करते जा रहे हैं और हम naan को सेकते जा रहे हैं। इसमें सेक जो है वो डायरेक्ट नहीं पड़ रही है, लेकिन बहुत अच्छी सी इसमें जो है वो हीट है, तो इससे बहुत अच्छा सा इसमें कलर आ जाएगा। तो ये देखें हमारा naan जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा बटर या घी लगा देंगे और ये है हमारा प्लेन Rogni naan और अब हम इसको निकाल लेंगे आराम से। तो ये है हमारा प्लेन वाला tandoori Rogni naan और ये देखें इसका लुक, और इसको निकाल के साइड में कर देते हैं। अब नेक्स्ट बना लेते हैं हम। तो नेक्स्ट वाले tandoori naan के ऊपर हम थोड़े से तिल लगाएंगे और थोड़ी सी हम कलौंजी डालेंगे। तो देखिए मैंने इसको तवे के ऊपर डाल दिया है और साइड के एजिस को हम इस तरह से हल्का सा इम्प्रेशन देंगे ताकि एजिस जो हैं वो थोड़े से हमारे बिल्कुल इक्वल साइज़ के लगें, ठीक है ना। थोड़े से मोटे किनारे होते हैं ये, तो टायरनुमा होते हैं ये Rogni naan. तो इस तरह से देखें आपने इम्प्रेशन देना है हाथों से, उंगलियों की मदद से। और अब हम इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा दही और अंडे की जर्दी। अच्छा, वो लोग जो कि अंडे से एलर्जिक रखते हैं या अंडा नहीं खाते हैं, तो ये है कि आप सिर्फ दही का इस्तेमाल कर सकते हैं इस रेसिपी के लिए। दही अप्लाई कर सकते हैं या दूध अप्लाई कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसमें दही और अंडे की जर्दी का मिक्सचर जो है वो लगा दिया है इसके ऊपर। और अब हम इसके ऊपर डालेंगे तिल। तो ये बीच वाला जो सेक्शन हमारा है naan का, इसके ऊपर हम थोड़े से सफ़ेद तिल डाल देंगे। इस स्टेज पे फ्लेम को मैंने मीडियम टू लो रखा हुआ है। मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इस naan को पकाते भी जा रहे हैं और देखें ये पकता भी जा रहा है और ये सारा प्रोसेस करती जा रही हूँ मैं। फ्लेम को आपने मीडियम लो ही रखना है। तकरीबन जब एक से डेढ़ मिनट गुजर चुका है तो naan को हम पलट रहे हैं और पलटते हुए हमने इसको सेकना है, कलर भी देना है और इसको अच्छी तरीके से पकाना भी है। तो देखें थोड़ी ही सी देर के बाद कलर जो है इसमें आना स्टार्ट हो गया है। अब हम तवे को रोटेट करते जाएंगे और इसको अच्छी तरीके से चारों ओर पकाते जाएंगे।
यहाँ पे हमारा Naan जो है वो रेडी हो गया है, सिक गया है। तो इसके ऊपर थोड़ा सा हम लगाएंगे घी और इसको हम तवे के ऊपर से उतार लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, बिल्कुल सॉफ्ट Naan बनते हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी इस रेसिपी को। और अब मैं दिखा देती हूँ आपको फ़ाइनल तमाम Naan की लुक को। तो देखें ये है हमारे बॉटम वाला पार्ट, ये बिल्कुल बेहतरीन से हमारे सिक रहे हैं। और ये मैंने थोड़े से कलौंजी वाले Naan बनाए थे, तो बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। और यहाँ पे ये देखें हमारे बॉटम वाले जो पार्ट हैं, और यहाँ पे मैं बनाती गई हूँ तमाम Naan को और रखती चली गई हूँ। बहुत ज़्यादा गर्म है, जब ये थोड़े से हल्के से रूम टेम्परेचर पे आ जाते हैं तो ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाते हैं।
और अब।
मैं दिखा देती हूँ इस Naan को तोड़ के, तो देखें बिल्कुल सॉफ्ट और ज़बरदस्त रेडी हुए हैं। तो मेरी इस Rogni naan की रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसका फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा कि रेसिपी आप लोगों से कैसी बनी। रेसिपी आप लोग मेरी कहाँ कहाँ से अभी वॉच कर रहे हैं, अपनी प्रेफरेंस मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा और रेसिपी को शेयर आगे ज़रूर कीजिएगा अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ। तो फिर मुलाकात होती है नेक्स्ट रेसिपी वीडियो में, जब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।